नमस्कार किसान साथियो साथियो आपका प्राइट फारिमिंग चैनल में एक बर्फीर सवागत है देरे देरे नर्मा की आवक दानमंडी में आना स्टार्ट हो चुकी है तो हमेशा की तरह इस बार भी आपके मन में होगा की इस बार नर्मे का भाव क्या रहेगा तो किसान भाईओ आज की वीडियो में अपने नर्मा का ताजा भाव में आने वले समय में क्या भाव हो सकता है और विस्तार से चर्चा करेंगे तो आज पहली बार जो भाई चैनल पर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन पर क्लिक करें किसान भाईयों अगर अपने इस बार यानि की 2023 में सरकार दवरा जारी नियुन्तम समर्थन मुल्य यानि की MSP की बात करें तो 2022 में मध्धम रेशे वाली कपास का मुल्य चेहजार 80 रुपे था और 2023 में 540 रुपे की बड़ोत्री कर 6620 रुपे कर दिया गया है और लंबे रेशे वाली कपास का नियुन्तम समर्थन मुल्य यानि MSP की बात करें तो 6,380 रुपे था और 2023 में इसमें 640 रुपे की बड़ोत्री कर 7,020 रुपे रखा कर दिया गया है इस बार नर्मे की बुआई अधिक होने से वे नर्मा की चुगाई के समय में बरसात नहीं होने से रेशे की क्वाल्टी भी बड़िया है और इस बार उत्पादन जादा होने की संभावना भी है रेशे की क्वाल्टी अच्छी होने से नर्मे का भाव भी अच्छा मिल रहा है जैसे जैसे धान मंडियों में नर्मे की आवक बढ़ेगी वेसे वेसे भाव में थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है लेकिन फिर भी नर्मे का भाव इस बार 8,000 से 10,000 रुपे के बीच रहने क इस भावना है वहीं अपने 2022 की बात करें तो 2022 में नर्मा 7000 से 9000 रुपे के बीच बिका था और अब इमंडी रेट्स के अनुसार कुछ फेमस मंडियों में नर्मे का भाव क्या चल रहा है के बारे में विस्तार से जान देते हैं सबसे पहले बात करें तो मतूरा मन्डी में नर्मा या का पास का भाव 5000 से 6550 रुपे और राजस्थान की हर्मानगर जिले की नोहर मन्डी में 5653 से 6166 रुपे गोलुवाला मंडी में 6,000-7,000 रुपे अब शिरी गंगानगर जिले की रैसे नगर मंडी में 6,325-6,520 रुपे शिरी विज्यानगर मंडी में 5,500-6,150 रुपे अनूपगड मंडी में 6,622-6,450 रुपे वैनागोर जिले के मेड़ता मंडी में 7,400-8,000 रुपे रहा और हरियाना की एलनाबाद मंडी में 6500-6600 रुपे आदमपुर मंडी में न्या नर्मा 7500 रुपे प्राणा नर्मा 7500 रुपे शिर्षा मंडी में न्या नर्मा 6700-6900 रुपे पुड़ाना नर्मा 6800-7000 रुपे तथा पतेमबाद मंडी में नर्मा 6850 रुपे वे कपास 6000 का बाव रहा इस बार नर्मा की बुवाई अधिक होने से उतबादन भी बढ़ेगा जिससे नर्मे के बाव में कमी देखने को मिल सकती है इसी के साथ मैं उमीद करता हूं कि मेरे दोरा दीगी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी जानकारी अच्छी लगने पर चैनल को सब सब्सक्राइब करें वे बेल आइकोन पर कलिक करें और वीडियो को अन्य किसान साथियों के साथ भी शेयर करें धन्यवाद जैजवान जै किसान